मोकिमंद्री डॉक्टर मोहन यादव ने आज लोग पत मोबाइल एप का शुभारम किया आम लोग इस एप के माध्यम से एक क्लिक पर खराप सड़कों की शिकायत कर सकेंगे सियम मोहन यादव ने एप की तारीफ करते हुए कहा कि लोग निर्माण विभाग ने बड़ा प्रयोग किया है नई तकनीक से विकास के नए रास्ते खोले जाते हैं लोग निर्माण से लोग कल्यान किया जा रहा है उन्होंने कहा कि लोग निर्माण विभाग के अंतरगत 40, 40,000 किलोमेटर की सड़क आती है सड़क में कहीं भी एक भी गड़्डा दिखेगा उसको सही किया जाएगा लोग निर्माट से लोग कल्याद लोग कल्याद में चर्णता की जाज़ती के साथ उनकी जिख्यासादी उनका समाधान भी सरकार की साथ भी सब कुछ समचे के रुप में एक साथ आएगा और कि कितने सुन्दर कल्पनादी की कि कोई भी बेटिंग जिसको लगता है कि हाँ आगे और सबकों के लबाई इस मौके पर लोक निर्माण मंत्री राकेश सिंग ने कहा कि PWD विभाग लोक निर्माण से लोक कल्याण की दिशा में आगे बढ़ रहा है सडके केवल आवा गमन ही नहीं बलकि सम्रदी सिक्षा स्वास्ति सब कुछ निश्चित करती है इसी को देखते हुए लोक निर्माण विभाग ने मोबाईल एप लॉंच किया है मुझे कहते हुए बहुत खुश्री है कि आज बंद्यप्रदेश में सडकों की द्रश्टी से एक प्रांतिकारी कनब उठाये जागा है हम जबी जानते हैं कि सडके विकास की खंगी हो ना केवल आवागमन बल्कि सम्रद्धी, शिक्षा, स्वास्त, सब्कुछ सब्सक्रों पर आखारी है और अगर सडके अच्छी हो तो उसके कारण से ना केवल विकास खुप्रद्धिक से दोड़ता है बल्कि वो सारे वातावरण पर भी उसका फर्थ होता है जिसे हम सुशासक एक सब्समाज में कहते हैं आप देख रहे हैं डखल न्यूल